देश में कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट की दस्तक, कर्नाटक में मिले दो मामले। वेब सीरीज मिर्जापुर के एक्टर ब्रह्म मिश्रा का निधन, फ्लैट के बाथरूम में मिला शव। मुरादाबाद में कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने भरी हुंकार, सरकार पर जमकर बोला हमला। अमित शाह ने मां शाकुंभरी देवी यूनिवर्सिटी की रखी आधारशिला, बोले इस बार फिर तीन सौ पार कराना है आंकड़ा। किसान नेता राकेश टिकैत का ऐलान, कहा अपने अपने डेरे संभाले, आंदोलन खत्म नहीं हो रहा। सुल्तानपुर के धम्मौर कस्बे में भागीदारी पार्टी महिला मोर्चा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जिले की इसरौली विधानसभा के चुनाव लड़ना चाहती है, जिसको लेकर सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व मंत्री ओम प्रकाश राजभर एक जनसभा को संबोधित करेंगे, जिसकी तैयारी को लेकर भागीदारी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव दिनेश चंद्र प्रजापति ने मीडिया को रूबरू होते हुए बताया कि यहाँ सीटों की लड़ाई नहीं है, बल्कि हिस्सेदारी के हिसाब से सभी को भागीदारी दी जाएगी। आगे उन्होंने कहा कि जब तक भाजपा सरकार को प्रदेश से हटा नहीं दिया जाएगा तब तक कोई ढिलाई नहीं बरती जाएगी।
भाजपा में जितने इस समय मंत्री हैं, विधायक हैं, पचास पचास ठे मुकदमा उनके ऊपर हैं, लेकिन कोई बोलने को तैयार नहीं है। ये केवल हिंदू मुस्लिम की बात करते हैं, बस हो गया। अभी मंत्री जी हमारे श्री ओम प्रकाश राजभर जी मुख्तार अंसारी से मिल मिल जाते हैं, तब इनको गुंडा दिखने लगते हैं। बाबा जी से बड़ा गुंडा कौन है बताइए? खुल्लम खुल्ला कुल साण घूम रहे हैं। ये कहते हैं कि जो है हमारे डर से सारे अपराधी प्रदेश छोड़ के भाग गए हैं। जब भाग गए तो सेंगर जैसे लोग जो है, अभी आप लोग हाथरस की घटना आप लोगों ने देखा, अगर आप लोगों ने सच्चाई नहीं दिखाया होता तो उसको न्याय नहीं मिलता पीड़िता को। किसानों को देखा कुचल दिए, और उसी सरकार में बैठा मंत्री। अभी बांदा कृषि विश्वविद्यालय में तेरह असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी निकलती है, ग्यारह ठाकुर जाति के भरे जाते हैं, और एक मंत्री के भाई को जो है असिस्टेंट प्रोफेसर।
इन, इन मुद्दों को आखिर पार्टियां उठाती क्यों नहीं?
क्या, क्या?
प्रदेश के deputy C M Keshav Prasad Maurya Prayagraj पहुंचे। यहां Keshav Prasad Maurya ने विपक्ष पर जमकर साधा निशाना। डिप्टी सी एम ने कहा कि अयोध्या और मथुरा में भव्य मंदिर निर्माण जारी है और अब मथुरा की बारी है। केशव प्रसाद इस बार बोल में समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव समेत विपक्षी दलों ने कड़ी प्रतिक्रिया जताई थी। अब जवाब में Keshav Prasad Maurya ने भी पलटवार किया है। आप भी सुनिए deputy C M Keshav Prasad Maurya का ये बयान।
देखिए, ऐसा विपक्ष के जो भी राजनीतिक दल हैं जो मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं और बाद में वह नतमस्तक होते हैं। मैं स्पष्ट तौर से कहना चाहता हूं कि श्री रामलला की जन्मभूमि पर भव्य मंदिर निर्माण हो रहा है। बाबा विश्वनाथ मंदिर का भव्य कॉरिडोर बन रहा है काशी में, और मथुरा में श्री कृष्ण की जन्मभूमि पर भव्य मंदिर बने, यह हर श्री कृष्ण जी के भक्त की इच्छा है, आकांक्षा है। मैं भी उस भाव को ही प्रकट किया हूं। लेकिन मैं श्री अखिलेश यादव जी और उन विपक्षी नेताओं से पूछना चाहता हूं, बताएं क्या श्री कृष्ण जन्मभूमि पर और भगवान श्री कृष्ण का भव्य मंदिर बनने का
राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की तरफ से जनसभा में कई लोग शामिल हुए। ललितपुर में अखिलेश यादव ने विशाल जनसभा को संबोधित किया और सरकार की नाकामियों को उजागर किया। अखिलेश यादव ने बताया कि पी एम मोदी और योगी सरकार ने मिलकर प्रदेश को बर्बाद कर दिया है। किसान खाद, डीजल, पानी, रसोई गैस और तमाम प्रकार की चीजों के लिए परेशान घूम रहे हैं। सरकार ने सारी चीजें प्राइवेट कर दी हैं। जनसभा में अखिलेश यादव ने भरोसा दिलाया कि हमारी सरकार आने पर किसानों को खाद, डीजल की, पानी की कोई भी समस्या नहीं होगी। ऐसे मौके पर अखिलेश यादव के साथ डॉक्टर चंद्रपाल सिंह यादव समेत कई लोग मौजूद रहे। खबर यू पी के जनपद चंदौली से है, जहां पर विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी हर वर्ग के मतदाताओं को अपनी तरफ करने के लिए जान से जुटी हुई है। भाजपा द्वारा लगातार कई जातियों के कार्यक्रम भी आयोजित किए जा रहे हैं। इसी क्रम में जिले के पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर मुगलसराय विधानसभा में कार्यकर्ता सम्मान समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में भाजपा अनुचित सूचित जाति मोर्चा के राष्ट्रीय महामंत्री और सांसद बुलंदशहर डॉक्टर भोला सिंह मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए। इस दौरान कार्यक्रम में उनका सम्मान किया गया और राष्ट्रीय महामंत्री ने सभा को संबोधित करते हुए केंद्र की मोदी सरकार और यू पी की योगी सरकार पर जमकर बखान किया और जनता को कल्याणकारी योजनाओं के बारे में जानकारी दी। इस दौरान मीडिया से बात करते हुए राष्ट्रीय महामंत्री अनुसूचित जाति मोर्चा सांसद बुलंदशहर डॉक्टर भोला सिंह ने अखिलेश यादव और ओम प्रकाश राजभर की पार्टियों के गठबंधन पर हमला बोला, साथ ही ओम प्रकाश राजभर पर जमकर निशाना साधा।
देखिए, दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में बसपा, सपा, लोकदल सभी दल एक साथ मिलकर चुनाव लड़े थे और उन्होंने पूरा प्रयास किया था कि माननीय मोदी जी को प्रधानमंत्री बनने से रोका जाए, लेकिन प्रदेश की जनता ने जो प्यार आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को दिया, जो सहयोग भारतीय जनता पार्टी को किया, उसके परिणाम में सारे विरोधियों के एकजुट होने के बावजूद भी तिरसठ सीटें भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा में जीती। और जो लोग गठबंधन कर रहे हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो मलाई भी खाते हैं और घुर्राते भी हैं। जो लोग सत्ता में साथ में रहे, चुनाव के समय में आंखें दिखा रहे हैं, ऐसे लोगों को जनता जवाब देगी। और ये प्रदेश की जनता ने मन बना लिया है कि जिस तरीके से माननीय मोदी जी के नेतृत्व में देश के गरीबों का, देश के दलितों का, देश के पिछड़ों का, महिलाओं का, युवाओं का योजनाओं के माध्यम से कल्याण हुआ है, गांव में शौचालय से लेके प्रदेश में एयरपोर्ट और नेशनल हाईवे और मेडिकल कॉलेज बनाने का काम किया है, वो भी।
मऊ में निजी अस्पताल के डायरेक्टर राहुल शुक्ला ने कोरोना वायरस के नए संक्रमण ओमिक्रॉन को लेकर कहा कि बचाव ही सबसे बड़ी दवा है। लोगों को जागरूक होना है और इससे डरने की जरूरत नहीं, इससे बचाव की जरूरत है जिससे एक दूसरे को ना फैले, क्योंकि ओमिक्रॉन कोरोना की सेकेंड वेव से तीस गुना तेजी से फैलता है।
ओमिक्रॉन को लेकर के आज समाज के अंदर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन और बहुत ज़्यादा भ्रांतियां चल रही हैं, जिनको लेकर के मैं आप लोगों से दो मिनट बात करना चाहता हूं और ये बताना चाहता हूं कि डेल्टा वेरिएंट जो पिछले साल आया था वो बहुत ही भयावह स्थिति में था, लेकिन ओमिक्रॉन को लेकर के ऐसी फिलहाल कोई संदेह नहीं जताया जा रहा है। ये अलग बात है कि डेल्टा वेरिएंट से थर्टी टाइम्स स्प्रेड की इसकी कैपेसिटी ज़्यादा है, लेकिन ये कॉज फॉर कंसर्न है। जैसा अमेरिका के राष्ट्रपति बाइडेन ने कहा है, this is a cause for concern not a panic. तो इससे डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है और सतर्क रहने की जरूरत है। आप ये बात समझ लीजिए कि आइकॉन हॉस्पिटल अपने अच्छे इलाज के लिए जाना और माना जाता है। इसे जोर जबरदस्ती करके दो।
मथुरा में आज मुख्य चिकित्सा कार्यालय पर ए एन एम फार्मासिस्ट संविदा कर्मचारियों के समान कार्य और समान वेतन की सात सूत्री मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन किया। संविदा ए एन एम और फार्मासिस्ट कर्मचारियों का कहना है कि जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होंगी तब तक हमारा आंदोलन जारी रहेगा। इस दौरान मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने बताया कि संविदा कर्मचारियों की मांगों को शासन तक पहुंचा दिया गया है।
ये जो धरना प्रदर्शन है ये प्रदेश स्तर पर हो रहा है। इस समय जो हम बैठे हुए हैं सी एम ऑफिस में बैठे हुए हैं, हमारी कुछ डिमांड है, उनको लेकर के ये धरना जा चल रहा है। सात सूत्रीय मांग है, उसमें मुख्य मांग सभी ज़्यादातर मुख्य मांग है ये, लेकिन सबसे ज़्यादा मुख्य मांग जो है जो हमारी वेतन विसंगति है उसको क्लियर किया जाए। दूसरी मांग है जो हमारा हरियाणा की तरह जो सातवां वेतन हरियाणा में लगा है वो ऐसे यूपी में लगना चाहिए। जैसे बिहार में नियमितीकरण हुआ है ऐसे हमारे यूपी में होना चाहिए। और जॉब सिक्योरिटी जो है अन्य प्रदेशों में जो मिली जैसे एम पी में और बिहार में।
सिद्धार्थनगर के डुमरियागंज में बीजेपी की बैठक में शामिल होने आए भाजपा सांसद हरीश द्विवेदी का कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। इस कार्यक्रम में डुमरियागंज विधायक राघवेंद्र प्रताप सिंह समेत तमाम लोग मौजूद रहे। इस बैठक के बाद बीजेपी राष्ट्रीय मंत्री ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमारे एजेंडे में मंदिर का निर्माण शामिल था। वहीं अखिलेश यादव ने जिन्ना वाले बयान पर हमला बोलते हुए कहा कि जिन्ना ने हमारे देश तोड़ने का काम किया था।
ये जिन्ना की वापसी तो अखिलेश यादव ने कहा है और सबके सामने कहा है, मीडिया पर कहा है कि हम जिन्नावादी हैं और जिन्ना के रास्ते पर चलने का अखिलेश यादव जी ने संकल्प लिया है। अखिलेश यादव जी ने कहा है जिन्ना जिन्ना जी ने जो रास्ता दिखाया है उस रास्ते पर आगे हम चलेंगे। यानी वो रास्ता क्या है सबको पता है कि जिन्ना ने धर्म के आधार पर हिंदुस्तान को तोड़ने का काम किया, क्षेत्र के आधार पर तोड़ने का काम किया। हिंदुस्तान का बंटवारा करने में जिन्ना का बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा।
राष्ट्रीय और राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण के निर्देश पर सोनभद्र जिले के न्यायाधीश और अध्यक्ष अशोक कुमार यादव प्रथम जिला विधिक सेवा प्राधिकरण की अध्यक्षता में ग्यारह दिसंबर को राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन किया जाएगा, जिसमें कई मामले का समझौते के आधार पर निस्तारण किया जाएगा। जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के पूर्णकालिक सचिव पंकज कुमार ने आम जनमानस की अपील करते हुए कहा कि अपने मुकदमे निपटाने के लिए राष्ट्रीय लोक अदालत में समय से हिस्सा लें। रायबरेली के ऊंचाहार में प्रयागराज लखनऊ राष्ट्रीय राजमार्ग पर बने गंदे नाले में एक अनियंत्रित टैंकर पलट गया। नाले में टैंकर पलटने से पुलिस प्रशासन में हड़कंप मच गया है और देखते ही देखते लोगों की भीड़ जुट गई है, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने ग्रामीणों की मदद से टैंकर चालक को निकाला गया। देवरिया के तहसील स्तरीय दिव्यांग बच्चे के खेलकूद और सांस्कृतिक प्रतियोगिता का शुभारंभ बी आर सी आवारा चौरी के प्रांगण में हुआ। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में खंड शिक्षा अधिकारी नवनीत कुमार चौबे मौजूद रहे। प्रतियोगिता की शुरुआत मुख्य अतिथि ने सरस्वती के चित्र पर माल्यार्पण की। बाद में प्रतियोगिता में बैतालपुर, गौरी बाजार, रुद्रप्रयाग, देवरिया सदर नगर क्षेत्र से लगभग अस्सी बच्चे प्रतिभाग किए। औरैया के बिधुना कोदरकोट में पेट्रोल पंप से कैश लेकर अपने सहकर्मी के साथ जा रहे थे। पेट्रोल पंप मालिक के बेटे से पहले से घात लगाकर बैठे लोगों ने चाकू और लाठी के डंडा हमले कर दिया और करीब चार लाख पच्चीस हजार रुपए से भरा थैला छीनकर बदमाश फरार हो गए, जबकि पेट्रोल पंप मालिक का बेटा चाकू लगने से गंभीर रूप से घायल हो गया है, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया।
वहाँ का कैश लेके जा रहे थे, चार लाख पच्चीस हजार चक्कू लेके और कट्टा लेके हमला कर दिया।
कौन लोग थे, जानकारी हुई?
दो लोग जानकारी में
क्या नाम है उनके?
रिपन, सुखवीर और
अच्छा, कहाँ पे घटना हुई ये?
दिन।
देवरिया के महुआ बजराटारा में पाँच सौ एक कन्याओं ने कलश यात्रा निकाली। आपको बता दें कि प्राचीन बाबा देवनाथ मंदिर में शिव भक्तों ने गाजे बाजे और पाँच सौ एक कुंवारी कन्याओं के साथ मिलकर ये कलश यात्रा निकाली, जिससे गांव में सुख समृद्धि बनी रहे। ये कलश यात्रा बाबा देवनाथ मंदिर से निकलकर गढ़रामपुर चौराहा होते हुए शिव मंदिर पहुंची, जहां जलाभिषेक भी किया गया। रामनगरी अयोध्या को बम से उड़ाने की धमकी दी गई और इसकी भनक लगते ही सुरक्षा एजेंसियां और प्रशासनिक अमले में हड़कंप मच गया। अयोध्या के देव सभी प्रवेश द्वार और होटल व धर्मशालाओं और प्रमुख मंदिरों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। पुलिस ने अतिरिक्त सी आर पी एफ के जवान और एस टी एफ दस्ता पूरी तरह से सक्रिय हो गया। जानकारी मिली है कि आतंकी हमले की सूचना मिलने के बाद सभी मार्गों पर सुरक्षा बढ़ा दी गई। वहीं सुरक्षा एजेंसियों की ओर से ये भी कहा गया है कि सुरक्षा के पूरे इंतजाम किए गए हैं, बाकी की रूटीन चेकिंग और अधिक सघनता से की जा रही है। और यह कोतवाली के कानपुर रोड पर पंजाब नेशनल बैंक में अचानक पहुंचे अपर पुलिस अधीक्षक शिष्यपाल खुद उस वक्त सन्न रह गए जब वहां निशस्त्र महिला होमगार्ड की ड्यूटी महत्वपूर्ण बैंक की सुरक्षा में लगा दी गई, जिसके बाद पुलिस अधीक्षक ने बैंकों की सुरक्षा व्यवस्था के प्रति जिम्मेदार कोतवाल को जमकर फटकार लगाई। वहीं बैंक की सुरक्षा व्यवस्था की ड्यूटी में लगी महिला होमगार्ड ने बताया कि वो कई दिनों से अकेले ही बैंक में ड्यूटी कर रही थी।
अबे तो हम पिछले महीने कर रहे थे, अब कल से आज से फिर आए हम, कल आमद हुई हम लोगों की।
इतनी बड़ी जिम्मेदारी जो बैंकों की होती है, यहाँ पर कोई गनमैन भी नहीं है, सुरक्षा व्यवस्था नहीं, क्या आपको भय नहीं लगता है यहाँ पर? आपने उच्च अधिकारियों को अवगत कराया था यहाँ पर?
हमने ऐसा तो कुछ नहीं, लेकिन जो इधर बैठते हैं हम लोग ड्यूटी तो अकेले अकेले जाते हैं, हर बैंक में महिला अकेले अकेले जाती है। आप जाएंगे दूसरी बैंक में, उसमें भी अकेली महिला मिलेगी,
यानी कि महिलाओं के सहारे ही बैंक की पूरी व्यवस्था है।
कोई सिपाही का।
ये सही है आपका प्रश्न। और आज मैं बैंकों में जो हमारी पुलिस की ड्यूटी लगती है सुरक्षार्थ, तो उसको चेक करने के लिए सभी बैंकों का मैंने भ्रमण किया। इस क्षेत्र में यहाँ कानपुर रोड पे पाँच सात बैंक हैं और बड़े बड़े बैंक हैं और ये बिजनेस एरिया है। और यहाँ मैंने देखा कि पुलिस का पर्याप्त जितने लोग लगने चाहिए उतने नहीं हैं और मैं अब इसकी समीक्षा कर रहा हूँ और इसमें।
बहरियाबाद थाना के चक फरीद में एक निजी पब्लिक स्कूल के पास तेज रफ्तार वाहन की चपेट में आने से मासूम छात्र की मौत हो गई, जिसकी सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में ले लिया, जिसके बाद गाड़ी चालक की गिरफ्तारी की मांग को लेकर ग्रामीणों ने चक्का जाम कर दिया। प्रदर्शन की जानकारी जैसे ही एस डी एम और पुलिस अधीक्षक को लगी, उन्होंने ग्रामीण को आश्वासन देकर घंटों बाद जाम खुलवाया।
मामला ये है कि सुबह नौ बजे के करीब एक बोलेरो गाड़ी एक नैतिक राजभर नाम बच्चे का, जिसकी उम्र सात साल है, यहाँ बहरियाबाद थाने में एक्सीडेंट कर दिया, जिसको लेके गांव वाले कुछ धरना प्रदर्शन करके रोड जाम किया था। तो गांव वालों से वार्ता हुई है लोगों से, तो उन्होंने उनसे वार्ता की गई है, रोड क्लियर कराया।
मिर्जापुर के शहर कोतवाली में सुंदरघाट मोहल्ले में दुकान में सामान खरीदने के बहाने पहुंचे चोरों ने सामान चोरी करते हुए पकड़े जाने पर दुकानदारों और मोहल्ले वालों ने दो चोरों की जमकर पिटाई कर दी, जिसकी सूचना पर पहुंची पुलिस दोनों चोरों को गिरफ्तार करके थाने ले गई, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है।
यहाँ पर महिला दुकान में थी, घर में गई, उसके बाद दो चोर आए, दुकान में घुस गए। कैमरा द्वारा लड़के ने देखा तो दुकान में आया तो दो चोर बरामद हुए और उनके जेब से लिंक के पास से तेल बरामद हुआ और उन लोगों को मारा गया दो चार झापड़ और उसके बाद पुलिस ले गई। और सर ये बात है कि पहले भी यहाँ तीन चार चोरी हो चुकी है, मोबाइल गायब हो गया है इसी दुकान में से, दोनों दुकान में से। ये लोग आते रहते हैं, तड़ते हैं कि कोई है नहीं गद्दी पर, सामान उठाते हैं लेके चले जाते हैं। सामने हमारे भाई जो है कि करते हैं आइडिया कंपनी का काम और उनका लैपटॉप।
मामला।
खबर उन्नाव से है, जहां तीन लुटेरे लूट करके भाग रहे थे, तभी मौके पर पहुंची असोहा थाने पुलिस ने तीनों लुटेरों को गिरफ्तार कर लिया। लुटेरों के कब्जे से पुलिस ने दो तमंचे, दो कारतूस समेत पैसे बरामद किए। इस गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने बताया कि लुटेरे को पुराने भी कई आपराधिक मामले रहे हैं।
एक तारीख को एक महिला के साथ जो है तीन लड़कों ने उसको रोक करके उसका मोबाइल छीन लिया था और इस सूचना पर जो है हमारी पी आर बी और थाने के असोहा की पुलिस ने घेराबंदी करके इन युवकों को गिरफ्तार किया तो उनके कब्जे से एक मोबाइल बरामद हुआ, दो लोडेड तमंचे बरामद हुए और इनके जो मोटरसाइकिल थी उस पर भी इन्होंने प्लेट जो है वो खुरची हुई प्लेट थी।
फतेहपुर के विकासखंड खजुआ कस्बे में बने पुरुषोत्तम इंटर कॉलेज में ब्लॉक स्तरीय परिषदीय विद्यालयों की बाल खेल प्रतियोगिता का समापन हुआ। खंड शिक्षा अधिकारी ने दौड़, लॉन्ग जंप, लंबी कूद, खो खो, कबड्डी जैसे खेलों में जिन छात्र छात्राओं ने प्रतिभाग लिया था और जो खिलाड़ी इस खेल में सफल रहे हैं उन्हें इनाम देकर सम्मानित किया। छात्र छात्राओं ने यहां पर मेडल जीतने के बाद खुशी जाहिर की और बाकी के बच्चों को खेल प्रतियोगिता में शामिल होने के लिए प्रेरित किया। बता दें कि खंड शिक्षा अधिकारी ने अपने सभी शिक्षकों और महिला शिक्षकों को भी मेडल देकर पुरस्कृत किया।
ये प्रतियोगिता मैम बी ओ खजुहा के निर्देशन में बेसिक के अध्यापकों के द्वारा कुशलतापूर्वक संचालित की गई है। सभी बच्चों ने अच्छे ढंग से प्रतिभाग किया है और सारे जो भी प्राथमिक विद्यालय के अध्यापक, क्रीड़ा अध्यापक आए थे, उन्होंने बड़े सहयोगात्मक तरीके से अनुशासन के साथ बच्चों को प्रतिभाग कराया। बच्चों को अच्छे ढंग से पुरस्कृत किया गया और उनको आगे जनपदीय रैली में अच्छा प्रदर्शन करने के लिए प्रोत्साहित किया गया, मार्गदर्शन किया गया। उम्मीद है कि ये बच्चे जनपदीय रैली में अच्छा खजुहा का झंडा रोशन करेंगे।
दो दिवसीय प्रतियोगिता हमारी जो चली है, कल से आज तक अनवरत चलती रही है। इसमें जितने भी बच्चे ने प्रतिभाग किया है, बहुत अच्छा प्रतिभाग किया है और सराहनीय है। उन शिक्षकों के लिए भी बहुत ज़्यादा मैं शुभकामनाएं दूंगी, बधाई दूंगी जो इतने अच्छे।
सिद्धार्थनगर में स्वास्थ्य विभाग के संविदा स्वास्थ्यकर्मी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर बैठ गए। सैकड़ों की संख्या में इन संविदा स्वास्थ्यकर्मियों ने अपनी सभी सूत्री मांगों को लेकर एन एच एम संविदा कर्मियों के संघ के बैनर तले हड़ताल किया और काम काज बंद करके मुख्यालय स्थित सी एम ओ कार्यालय परिसर में प्रदर्शन करने लगे। वहीं इनकी प्रमुख मांग में संविदा कर्मचारियों के समायोजन, वेतन से संगति सहित कई चीजों को साझा किया गया। जिलाध्यक्ष का कहना है कि सरकार की सारी योजनाओं को धरातल पर उतारने का काम संविदा करते हैं और आज हम अपनी सात सूत्री मांगों को लेकर सी एम ओ कार्यालय परिसर में हड़ताल कर रहे हैं और जब तक हमारी मांगे नहीं मान ली जाती हैं तब तक हड़ताल जारी रहेगी।
ये जो एन एच एम के कर्मचारी धरना प्रदर्शन में बैठे हुए हैं, इनकी द्वारा दी हुई ज्ञापन के आधार पर प्रदेश भर में जो ज्ञापन दिया गया है और उस पर हमारे विभाग के ए सी एस महोदय का वक्तव्य कल शाम को आ गया और उनकी मुख्य सारी मांगों पर उन्होंने विचार करके सहमति।
हम लोग सरकार के से जो बहुत विगत कई सालों से संविदा पे कार्य करते चले आ रहे हैं, सरकार की सभी योजनाओं को धरातल फलीभूत ही संविदा कर्मचारी ही करा रहा है इस समय, जैसा आपको अवगत होंगे सभी लोग। और हम लोग सात सूत्रीय मांगों के समर्थन में अनिश्चितकालीन धरना सी एम ओ कार्यालय पर दे रहे हैं तीस तारीख से।
और सात सूत्री मांगों में हमारा प्रमुख मांग है कि एक मानव संसाधन नीति तैयार की जाए, जिसमें सभी को समान कार्य समान वेतन, सभी के लिए एक मेडिकल सुविधा हो, सभी का एक सम्मानजनक जीवन यापन करने की रणनीति बनाई जाए। साथ में हमारी जो समान कार्य पद हैं, पद के सापेक्ष जो हमारी एन एम बहनें हैं और जो पद सृजित है उनके सापेक्ष उनको समायोजित करके इस नियमित कर्मचारी का दर्जा दिया जाए। आशाएं हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, इतने विगत दस बारह सालों से वो समाज सेवा करते चली आ रही हैं, उनका कोई मूल।
सोनभद्र के म्योरपुर ब्लॉक में संदिग्ध परिस्थितियों में एक मकान में अचानक आग लग गई। आग लगने की वजह से सारा सामान जलकर खाक हो गया। घटना की जानकारी मिलते ही फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची और मकान में आग लगने के बाद पीड़ित परिवार ने प्रशासन से न्याय की गुहार लगाई। पीड़ित की गुहार लगने पर जिला प्रशासन से जांच कराकर आपदा राहत कोष में मदद कराने की मांग की है। उत्तर प्रदेश की अब तक की खबरों में फिलहाल बस इतना ही और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV. नमस्कार।